नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का Yuvashakti GK Quiz में। तो दोस्तों आज जो है कि Bihar D.El.Ed entrance exam 2024 का जो 10 अप्रैल का पेपर फर्स्ट शिफ्ट का जो कंप्लीट हुआ है, उसी पेपर को हम सभी देखने वाले हैं कि क्या क्वेश्चन पूछा जा रहा है, किस टाइप का क्वेश्चन पूछा गया है। कुछ क्वेश्चन जो है कि बच्चे की तरफ भेजा गया है जो एक्यूरेट क्वेश्चन है जो हम आपको दिखाने वाले हैं, और उसी के आधार पे कुछ क्वेश्चन भी हम आपको कवर करवाएंगे ताकि हो सकता है अगला शिफ्ट में अगर पूछना होगा तो वहां से पूछा जा सकता है। तो जिसका भी अगला शिफ्ट में एग्जाम होने वाला है वो सभी वीडियो को कंप्लीट जरूर देख लीजिएगा, और लास्ट में पैटर्न भी आपको बताएंगे कि किस किस टॉपिक से क्वेश्चन पूछा जा रहा है, कहाँ पर चेंज हो रहा है, अब किस टॉपिक को पकड़ने लगा है, किसका वेटेज अधिक है। तो जिसका भी अगला शिफ्ट में एग्जाम होने वाला है वीडियो को कंप्लीट जरूर देख लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की सेशन को। फ्रेंड क्लास को लाइक करके आप सभी शेयर अपने दोस्तों में जरूर कीजिएगा। सबसे पहला क्वेश्चन देखिए जो पूछा गया था आज के इस पेपर में कि मिट्टी का क्षरण जो है ये किस कारण से होता है। तो ध्यान रखिएगा मिट्टी का क्षरण जो होता है ये अत्यधिक चिराई से होता है, वनों की कटाई से भी होता है, उर्वरक का अधिक उपयोग करने से भी होता है, उसके बाद शहरीकरण से भी हो रहा है, उसके बाद जलवायु परिवर्तन और झूम खेती, ये सभी से जो है कि मिट्टी का क्षरण हो रहा है। तो अब ऑप्शन में क्या दिया था वो आपको पता होगा जो एग्जाम दे के आए हुए हैं, और जो भी एग्जाम दे के आए हो एक बार बताइएगा कि यही क्वेश्चन पूछा गया था पेपर में। बिल्कुल एक क्वेश्चन था कि बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की स्थापना कब हुआ था, कुछ इसी प्रकार से क्वेश्चन था, पर बॉम्बे से ही रिलेटेड क्वेश्चन था। तो जहां तक है कि बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की स्थापना से ही क्वेश्चन पूछा गया था। ये आपका 1875 में किया गया था, बीएससी, ध्यान रखिएगा ये आपका शेयर मार्केट से संबंधित है, और इसका मुख्यालय कहाँ पे है तो ध्यान रखिएगा ब्रांच में, हेड ब्रांच जो है मुंबई में है, याद रखिएगा। अगर अगला क्वेश्चन ये पूछा गया हो कि बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन की स्थापना कब हुआ था, तो ये आपका 1885 में किया गया था, और इसी समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना होता है। तो याद रखेंगे आप सभी, क्लियर है, जो कि बच्चे की तरफ बताया गया था। अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि संविधान का जो अनुच्छेद 21 है ये किससे संबंधित है। तो ध्यान दीजिएगा अनुच्छेद 21 जो संबंधित है ये किसी भी व्यक्ति के विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया के अतिरिक्त उसके जीवन और व्यक्ति के स्वतंत्रता के अधिकार से वंचित नहीं किया जा सकता है, इसी के बारे में प्रावधान किया गया था अनुच्छेद 21 में। तो देखिए अनुच्छेद 21 से क्वेश्चन पूछा गया है। अब थोड़ा सा एक्सपेक्टेड क्वेश्चन याद रखिए जो हो सकता है अगला शिफ्ट में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो याद रखिएगा आप सभी अनुच्छेद 22 जो है किससे संबंधित है, तो कुछ दिशाओं में गिरफ्तारी और उसके निरोध के संरक्षण से संबंधित है अनुच्छेद 22। उसके बाद अगला याद रखिएगा आप सभी अनुच्छेद 17 जो है ये किससे संबंधित है, तो इसमें अस्पृश्यता का उन्मूलन कर दिया गया है, यानी कि छुआछूत को समाप्त कर दिया गया। इसके तहत आप किसी से छुआछूत नहीं कर सकते हैं।
उसके बाद अनुच्छेद 18 को याद रखिएगा, इसमें उपाधियों का अंत किया गया। उपाधि क्या होता है, जैसे कि पहले राजा महाराजा जो है कि अपने आगे राजा लगाया करता था या बादशाह लगाया करता था, वो सभी उपाधि को समाप्त कर दिया गया है। ध्यान रखिएगा, महाराजा की उपाधि धारण नहीं कर सकते हैं या आपसे बादशाह की उपाधि धारण नहीं कर सकते हैं। क्लियर है। उसके बाद अगला क्वेश्चन याद रखिएगा, एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है, ध्यान रखेंगे। अनुच्छेद 16 ये किससे संबंधित, इसमें लोक नियोजन के विषय में अवसर की समानता के बारे में बताया गया, यानी कि इसमें कहा गया कि जितने भी है, चाहे वो छोटा वर्ग हो या बड़े वर्ग हो, सभी को समान अवसर दिया जाएगा सरकारी नौकरी में, ध्यान रखेंगे आप सभी। उसके बाद अनुच्छेद 23 को याद रखिएगा, इसमें मानव के दुर्व्यवहार और बलात् श्रम का प्रतिषेध किया गया, यानी कि अनुच्छेद 23 जो है इसके तहत कहा गया है कि किसी से आप जोर जबरदस्ती और बिना मजदूरी का आप किसी से काम नहीं करवा सकते हैं, ये बिल्कुल अपराध है। उसके बाद अनुच्छेद 24 को याद रखिएगा, इसमें क्या है, तो इसमें 14 वर्ष से कम उम्र का जो बच्चा है वो कोई भी खतर-, खतरनाक काम नहीं करेगा, यानी कि कारखाना में काम नहीं करेगा, ध्यान रखेंगे आप सभी। ये अनुच्छेद 24 था। इतना सा फैक्ट याद रखिएगा, एक्सपेक्टेड है, हो सकता है क्वेश्चन पूछा जा सकता है। एक अनुच्छेद 40 को याद रखिएगा जो कि पंचायत से संबंधित है। अगला क्वेश्चन देखिए, एक लोकतंत्र सिद्धांत से क्वेश्चन पूछा गया था कि भारत का लोकतंत्र सिद्धांत जो ये किस प्रकार से है, तो याद रखिएगा ये स्वतंत्रता, समानता, बंधुत्व और न्याय का सिद्धांत है भारत में लोकतंत्र सिद्धांत, याद रखेंगे। इसी प्रकार से कुछ क्वेश्चन था। एक क्वेश्चन पूछा गया था कि पृथ्वी शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया था या कब किया गया था। इससे पहले वाला शिफ्ट में पूछा गया था ये कब कहाँ हुआ था, तो ये रियो डी जेनेरियो में किया गया था। अब जो क्वेश्चन पूछा गया है कि ये कब हुआ था, तो ये उन्नीस सौ बिरानवे में हुआ था। तो ये दोनों क्वेश्चन हम आपको बेहतर तरीके से बताए थे, बताए थे ना, बिल्कुल बताए थे। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि C two H five O H का पूरा नाम क्या है, तो इसे हम सभी एथेनॉल के नाम से जानते हैं। तो जितने भी केमिकल नेम है उसको जरूर पढ़ के जाइएगा, और इससे पहले वाला जो क्लासेस हुआ है उसको एक बार जरूर देख लीजिएगा, जितने भी पेपर हुआ था, चाहे वो आपका पहला दिन पेपर हुआ हो, चाहे वो आपका 1 अप्रैल या 2 अप्रैल या 3 अप्रैल का जो पेपर हुआ है, सारा का पेपर देख लीजिए, उसमें एक्सपेक्टेड क्वेश्चन हम कवर करवाए हैं, तो उसको जरूर देख लीजिएगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि भारत की स्थलीय सीमा कितने देश से मिलती है। इसी प्रकार से क्वेश्चन था, या इस प्रकार से भी क्वेश्चन मेरे ख्याल से हो सकते हैं कि भारत का स्थलीय सीमा जो है ये कितने राज्य के साथ साझा होता है, कुछ इसी प्रकार से क्वेश्चन था। पर जहां तक है कि देश होना चाहिए, तो 7 देश इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। एक बार बताइएगा क्या क्लियर था क्या? अफगानिस्तान, पाकिस्तान, भूटान, नेपाल, चीन, म्यांमार और बांग्लादेश हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। और एक जलीय सीमा याद रखेंगे आप सभी, श्रीलंका, ध्यान रखिएगा आप सभी। तो इसका करेक्ट आंसर होता है 7, याद रखेंगे आप सभी, क्लियर है। उसके बाद देखिए ये प्रश्न जो है कि 9 अप्रैल को पूछा गया था, जो कल का हम बताए थे उसमें कुछ 9 अप्रैल वाला क्वेश्चन था और कुछ आपका 7 अप्रैल और 8 अप्रैल वाला क्वेश्चन जो कि मिक्स हो गया था। तो बच्चे बोल रहे थे सर ऐसा क्वेश्चन नहीं पूछा गया था, बट वो डीएलएड में ही क्वेश्चन पूछा गया था, तो जिसका अगला शिफ्ट में एग्जाम था उसको पैटर्न का पता चल गया था, इसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं है। मेन बात होता है कि जो क्वेश्चन भेजता है वो डेट नहीं बताता कि किस डेट में एग्जाम हुआ था, पता चलता है कि यही क्वेश्चन पूछा गया था।
और क्लियर करने के बाद भी क्लियर नहीं हो पाता है। तो जैसे हमको क्लियर हुआ हम आपको बता दें कि वो 7 तारीख और 8 तारीख और 9 तारीख का मेंशन था उसमें। और कुछ 9 तारीख का क्वेश्चन यहाँ देख लीजिएगा। क्वेश्चन पूछा गया था कि रंग भेद किस देश से संबंधित है, तो ये दक्षिण अफ्रीका में ये हुआ था रंग भेद आंदोलन, याद रखेंगे आप सभी। उसके बाद एक क्वेश्चन पूछा गया था कि दामोदर नदी को किस नाम से जाना जाता है, या हो सकता है कि इस प्रकार से क्वेश्चन पूछा गया कि ब्रह्मपुत्र नदी को नेपाल में किस नाम से जाना जाता है। इसी प्रकार से कुछ क्वेश्चन था, कन्फ्यूजन था उसमें। बट याद रखिएगा अगर दामोदर नदी से पूछा गया होगा तो इसे देव नद कहा जाता है, या ब्रह्मपुत्र नदी को नेपाल में किस नाम से जाना जाता है तो इसे यारलुंग सांगपो कहा जाता है नेपाल में, याद रखिएगा। हो सकता है अगला शिफ्ट में पूछ लिया जाए कि बांग्लादेश में हम सभी ब्रह्मपुत्र को किस नाम से जानते हैं, यमुना के नाम से जानते हैं। उसके बाद देख लीजिएगा अगला क्वेश्चन था कि छंद कितने प्रकार के होते हैं, तो छंद चार प्रकार के होते हैं। एक होता है मात्रिक छंद, वर्णिक छंद, वर्णिक वृत्त और मुक्त छंद होता है। तो कुल चार प्रकार के छंद होते हैं। तो यहाँ चार प्रकार पूछा गया है। उसके बाद एक क्वेश्चन था कि बिहार बंगाल से कब विभाजित हुआ था। बहुत बार आपको ये क्वेश्चन बताए, हम सभी बिल्कुल बताए थे। तो ये 1912 में हुआ था, याद रखिएगा। और 22 मार्च को हम सभी हर एक वर्ष क्या करते हैं, बिहार दिवस मनाते हैं, उसी दिन जल दिवस भी मनाया जाता है। तो 1912 इसका करेक्ट आंसर होगा। यहीं से हो सकता है अगला शिफ्ट में क्वेश्चन पूछा जा सकता है, याद रखिएगा कि 1936 में उड़ीसा बिहार से अलग हो गया था। देखिए जितने भी जुड़े हुए फ्रेंड क्लासेस को लाइक जरूर कीजिएगा, एक लाइक आपका मोटिवेट कराता है। देखिए आपके लिए हम 100% एफर्ट लगा के सारा चीज़ तैयार करते हैं ताकि आपको बेहतर से बेहतर कंटेंट दिया जा सके और आप नेक्स्ट लेवल तक आपका तैयारी हो और आप बेहतर से तरीके से पेपर में स्कोर कर पाएँ। तो क्लास को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर जरूर कीजिएगा जिसका भी अगला दिन एग्जाम होने वाला है। तो याद रखिएगा छत्तीस को, छत्तीस में हुआ था 1936 में। उसके बाद 2000 ईस्वी में बिहार से झारखंड। उसके बाद एक क्वेश्चन था कि विद्युत धारा का एसआई मात्रक क्या होता है, एम्पियर होता है। तो जितने भी एसआई मात्रक था वो सारा हम कवर करवा दिए आप सभी को, देख लीजिएगा। कांवर झील बिहार के किस जिले में है, बेगूसराय जिले में है। देखिए बिहार जीके का अभी एक स्पेशल क्लास दिया गया है जिसमें 100 क्वेश्चन कवर करवाया गया है। मास्टर वीडियो है, जाके देख लीजिएगा, प्रश्न वहां से देखने के लिए मिलेगा आपको। तो कांवर झील बिहार में कहाँ पे है, बेगूसराय जिले में है, याद रहेगा आप सभी को। अब थोड़ा सा देख लीजिए क्वेश्चन जो पूछा जा रहा है वो किस टाइप का क्वेश्चन पूछा जाए, जिसका भी अगला शिफ्ट में एग्जाम है वो क्या करेगा, अब अब कहाँ आपको तैयारी करना है। तो देखिए क्वेश्चन का लेवल सारा टेंथ लेवल का है। कहीं कहा जा रहा है कि आपका मैट्रिक का जो कह सकते हैं कि मैट्रिक के आधार पर क्वेश्चन पूछा जा रहा है, पर हिंदी को थोड़ा सा टफ किया जा रहा है। जो पहले क्वेश्चन पूछा जा रहा था उस हिसाब से क्वेश्चन नहीं आ रहा है, थोड़ा सा टफ आ रहा है। इसमें क्या हो गया कि समास को बढ़ा दिया गया और उसके बाद अलंकार को बढ़ा दिया गया है। तो उसी प्रकार से हम सब भी तैयारी करके निकलेंगे। संधि से क्वेश्चन पूछा जा रहा है, संधि में संधि विच्छेद हो गया, प्लस में आपका दीर्घ संधि, विसर्ग संधि हो गया, यन संधि हो गया। इस प्रकार से क्वेश्चन पूछा जाता है कि इसमें कौन सी संधि है। तो इस प्रकार से क्वेश्चन आप देख के जाइएगा। शुद्ध अशुद्ध वाक्य से क्वेश्चन अब पूछने लगा है।
समास से क्वेश्चन तीन से चार क्वेश्चन हर शिफ्ट में आ रहा है समास का, और तत्पुरुष समास और कर्मधारय समास को विशेष करके पढ़ के जाइएगा। समीकरण से क्वेश्चन आ रहा है, साधारण ब्याज चक्रवृद्धि ब्याज से क्वेश्चन आ रहा है, टेंस से क्वेश्चन पूछा जा रहा है, इंग्लिश में ध्यान रखेंगे। वर्ब से क्वेश्चन पूछा जा रहा है, एंटोनिम सिनोनिम से क्वेश्चन हल्का फुल्का आ रहा है, प्रीपोजिशन से भी क्वेश्चन आपके पेपर में पूछा ही जा रहा है। उसके बाद एक्टिव वॉइस पैसिव वॉइस को पढ़ के जाइएगा, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा रहा है। उसके बाद क्वेश्चन पूछा जा रहा है फिल अप the blank से क्वेश्चन भी पूछा जा रहा है, पढ़ के जाइएगा आप सभी। सेंटेंस से क्वेश्चन पूछा जा रहा है। उसके बाद देखिए अब थोड़ा सा ऐड हो गया, स्पेलिंग टेस्ट से क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि स्पेलिंग आपको कितना आता है, तो स्पेलिंग टेस्ट से क्वेश्चन आ रहा है। उसके बाद नरेशन से भी क्वेश्चन पूछा जा रहा है इंग्लिश में, ध्यान रखिएगा जिसका भी अगला शिफ्ट में एग्जाम होने वाला है, इसको तैयार करके जाइएगा आप सभी। उसके बाद है मुहावरा से क्वेश्चन पूछा गया है। देखिए जो पेपर दे के आता है सारा प्रश्न बच्चे को याद नहीं रहता है, उसमें क्या होता है कि कुछ गलती भी प्रश्न बता दिया जाता है कि सर यही क्वेश्चन पूछा गया था, जो कि खुद उसको याद नहीं रहता है। तो बट कोशिश करते हैं कि जो एक्चुअल पूछा गया है वही चीज़ आपको बताया जाए। देखिए मेरा कोई उद्देश्य नहीं कि आपको गलत चीज़ बताया जाएगा, हमको क्या मिलेगा गलत चीज़ आपको बता के, हो सकता है हम क्लास आपको कवर करवा देंगे जितना देर में आपको हम अपडेट करते हैं। तो मेरा कोई ऐसा उद्देश्य नहीं है, जो हमको बताया जाता है बच्चे के द्वारा जो भेजा जाता है वही चीज़ हम आपको प्रोवाइड करने का कोशिश करते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी देखिएगा। उसके बाद देखिए मुहावरा से क्वेश्चन आ रहा है, क्वेश्चन का लेवल ठीक ठाक ही पूछा जा रहा है, थोड़ा सा हिंदी का वेटेज अधिक है और थोड़ा सा हिंदी में थोड़ा सा टफ हो रहा है। उसके बाद देखिए रीजनिंग में बात किया जाए तो लुप्त संख्या से क्वेश्चन आ रहा है, यानी कि नंबर सीरीज वाला क्वेश्चन हो गया। उसके बाद जो है कि कह सकते हैं कि यहाँ पर आपका सीरीज तो है ही है, कोडिंग डिकोडिंग से क्वेश्चन पूछा जा रहा है। कोडिंग डिकोडिंग को पढ़ के आराम से जाइएगा आप सभी, आराम से बना के आइएगा कोडिंग डिकोडिंग वाला प्रश्न जो आपका अल्फाबेट सीरीज वाला क्वेश्चन होता है। उसके बाद आकृति गिनती करने के लिए त्रिभुज वाला हो गया, या हो सकता है आयत गिनती करने के लिए दे दिया जाए। उसके बाद आकृति गिनती करने के लिए पढ़ के जाइएगा तो आकृति गिनती करने में त्रिभुज हो गया या आपका वर्ग गिनती करने के लिए मिल जाए। संविधान से क्वेश्चन पेपर में पूछा जा रहा है, जैसे कि अभी आपको बताएँ इतिहास में वर्ल्ड हिस्ट्री को जरूर पढ़ के जाइएगा, प्लस में मॉडर्न हिस्ट्री को, भूगोल को पढ़ लीजिएगा, इंडियन ज्योग्राफी को पढ़िएगा, जिसमें कि आप सभी जितने भी नदी घाटी परियोजना है, नदी है, और उसके बाद कह सकते हैं कि भारत की स्थिति और विस्तार को जरूर पढ़ लीजिएगा। उसके बाद वन्यजीव अभ्यारण्य और राष्ट्रीय उद्यान को पढ़ के जाइएगा और थोड़ा सा जनसंख्या देख लीजिएगा। द्विघात समीकरण से क्वेश्चन पेपर में पूछा ही जा रहा है, हर शिफ्ट में पूछा जा रहा है। त्रिकोणमिति यानी कि कह सकते हैं ट्रिगोमेट्री का सबसे ज़्यादा वेटेज है, तीन से चार क्वेश्चन हर शिफ्ट में पूछा जा रहा है और ये आपका आखिरी दम तक पूछा जाएगा, इसको तैयार करके जाएंगे आप सभी। वॉइस से क्वेश्चन पूछा जा रहा है इंग्लिश में, प्रतिशत से भी क्वेश्चन पूछा जा रहा है। लाभ हानि को पढ़ के जाइएगा, क्षेत्रमिति को निश्चित पढ़ के जाएंगे, इसमें आप सभी त्रिभुज को पढ़ लीजिएगा, इसमें आप सभी सर्कल को पढ़ लीजिएगा, इसमें आप सभी आयत को पढ़ के जाएंगे, उसके बाद वर्ग को पढ़ के जाइएगा, समचतुर्भुज हो गया, समकोण हो गया, ये सभी पढ़ के जाइएगा आप सभी।
उसके बाद है विश्व इतिहास से क्वेश्चन पूछा रहा है, जैसे कि अभी रंगभेद के बारे में क्वेश्चन पूछा गया कि कहाँ से संबंधित था, दक्षिण अफ्रीका से, तो उसी प्रकार से क्वेश्चन है। वर्णमाला से भी क्वेश्चन आपके पेपर में पूछा जा रहा है, ज़्यादातर व्याकरण वाला पोर्शन ही पूछा जा रहा है, जिसमें कि अलंकार ध्यान रखिएगा, हालांकि अलंकार साहित्य वाला क्षेत्र में चल जाता है, बट गिनती उसको व्याकरण में ही किया जाता है। भौतिक विज्ञान से क्वेश्चन पूछा ही जा रहा है। उसके बाद रसायन विज्ञान से क्वेश्चन पूछा जा रहा है। भौतिक विज्ञान में आप सभी जितने भी एसआई मात्रा के उसको कंठस्थ कर लेंगे। रसायन विज्ञान में आप सभी क्या कीजिएगा, जितने भी केमिकल नेम है उसका फार्मूला और केमिकल नेम को पढ़ लीजिएगा। जीव विज्ञान से क्वेश्चन पूछा जा रहा है। सुबह वाला क्लास में जितने भी कोशिका से संबंधित क्वेश्चन था वो आपको कवर करवाया गया था, तो सुबह वाला क्लास को देख लीजिएगा, मैराथन सेशन को जो लाइव चलता है, और ये क्लासेस डेली आठ बजे आपको दिया जाता है, तो डेली आठ बजे मेरे साथ जुड़ सकते हैं। देखिए क्वेश्चन का पैटर्न थोड़ा सा धीरे धीरे अब चेंज होते जा रहा है। देखिए पेपर थोड़ा सा अब क्या हो रहा है, हार्ड होने लगा है, क्योंकि अब क्या हुआ, समय सबको मिलने लगा, क्योंकि जो पहले दिन एग्जाम दिया था, जो अब 10 तारीख तक एग्जाम देगा, तो पेपर तो हार्ड आपको देखने के लिए मिलेगा, क्योंकि 10 दिन आपको समय मिला है तैयारी करने के लिए। तो जैसे जैसे समय बढ़ते जाएगा पेपर हार्ड होते जाएगा, पेपर मुड़ते जाएगा, यानी कि क्वेश्चन पूछने का टर्न अलग हो जाएगा। ध्यान रखिएगा, पहले हो सकता है वन लाइनर वाला क्वेश्चन पूछता होगा, अब थोड़ा सा कॉन्सेप्ट वाला क्वेश्चन उठा के पूछा जाएगा, तो उस हिसाब से आपको तैयारी करके रखना होगा। माध्य और बहुलक से हर शिफ्ट में क्वेश्चन पूछा जा रहा है, तो माध्य और बहुलक का स्पेशल हम आपको क्लास दे दिए हैं, जाके देख लीजिएगा। गणित में करीब करीब चैप्टर को एडवांस मैथ में छू ही रहा है, प्लस में अर्थमेटिक में भी छू रहा है। नंबर सिस्टम को जरूर पढ़ लीजिएगा आप सभी। उसके बाद एलसीएम एचसीएफ को पढ़ के जाइएगा। अलंकार से क्वेश्चन दो से तीन नहीं, अब चार से पाँच का बात कीजिए। अलंकार से चार से पाँच क्वेश्चन पूछा जा रहा है हर शिफ्ट में। रस छंद से भी क्वेश्चन पूछा जा रहा है, विलोम शब्द से क्वेश्चन आ रहा है, छंद से क्वेश्चन पूछा जा रहा है, परिमेय संख्या अपरिमेय संख्या से क्वेश्चन पूछा जा रहा है पेपर में, बहुपद से क्वेश्चन पूछा जा रहा है, अभाज्य संख्या से क्वेश्चन पूछा जा रहा है, त्रिकोणमिति जैसे बताएं, पदबंध से क्वेश्चन है, रस से क्वेश्चन पूछा जा रहा है, वाच्य कारक से क्वेश्चन पूछा जा रहा है, संधि विच्छेद से आपका क्वेश्चन पूछा जा रहा है। उसके बाद आप विशेषण को पढ़ लीजिएगा, सर्वनाम को पढ़ के जाइएगा। हो सकता है आप सभी से उपसर्ग प्रत्यय के बारे में पूछा जाए, अव्यय के बारे में क्वेश्चन पूछा जा रहा है, तो ध्यान रखिएगा आप सभी ये सभी टॉपिक को पढ़ के जाइएगा, आराम से बिल्कुल स्कोर करके आइएगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा। तो यही कुछ चीज़ें था जो हमको बताना था। और कुछ अगर क्वेश्चन फिर भी मिल जाता है, जैसे कि अभी रीजनिंग का हो गया या मैथमेटिक का हो गया या हिंदी का क्वेश्चन अगर हमको मिल जाता है, तो वो हम आपको प्रोवाइड कर देंगे जल्दी। और कुछ जितने अभी क्वेश्चन हम बताएं आपको उससे संबंधित, उसको जरूर याद कर लीजिएगा, जिसका भी अगला शिफ्ट में एग्जाम होने वाला है। सारा एक्सपेक्टेड क्वेश्चन अगर पेपर में प्रश्न आना होगा इससे संबंधित, तो समझ लीजिए यहाँ से पेपर निश्चित आपको देखने के लिए मिलेगा क्वेश्चन। ध्यान रखेंगे आप सभी। मिलते हैं, जय हिंद, वंदे मातरम। ध्यान रखिएगा, पढ़ाई करते रहिएगा आप सभी। जाते जाते फ्रेंड क्लास को लाइक करके शेयर करके जाएंगे। और डेली आपका आठ बजे सुबह क्लासेस चलता है, तो डेली आठ बजे जुड़ जाइएगा। एक्सपेक्टेड क्वेश्चन कवर करवाया जाता है एग्जाम की दृष्टि से। जय हिंद, वंदे मातरम।